एलकाइल हेलाइट के भौतिक और रसाइनी गुनों को जब हमें समझना है तो उससे पहले हमें ये ध्यान अखना होगा कि कार्बन और हैलोजन के मद्धे जो बंध है वो कैसा बंध है उसकी प्रकृती कैसी है क्या क्या कारक उसे प्रभावित करते हैं बात ये उड़ती है कि ऐसा क्या है इस बंध में ये इतना इंपोर्टेंट क्यों है देखे स्टार्टिंग में क्या हुआ था एलकील हेलाइट बने कैसे थे एलकील हेलाइट बनते समय कार्बन के सांथ जो हाइट्रोजन जुड़ा था उसे हटा कर यहां कौन आ गया था है अब हैलोजन आ तो गया लेकिन ध्यान दीजिए हैलोजन कहां से है जब हम आवर साड़नी की बात करते हैं तो आवर साड़नी में 17 नंबर के वर्ग में हमार पास फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडिन अब हमें पता चलता है कि कार्बन के बाद हैलोजन है जैसे ही हम बात करते हैं कि कार्बन के बाद हैलोजन है तो हमें तूरंद क्लिक करता है एक गुण जिसे हम कहते हैं विद्धुत रिनात्मक्ता विद्धुत्रनात्मक्ता में होता क्या है कि देखे जब दो तत्तों आपस में इलेक्ट्रोनों का साजह करते हैं इलेक्ट्रोनों का साजह करकर ये क्या करते हैं बंद का निर्मार्ण करते हैं ठीक, बंद के निर्मान के बाद ये जो साजय के इलेक्ट्रोन है दोनों तत्तों के मद्ध में रहने चाहिए परन्तु कुछ तत्तों में ये गोंड पाया जाता ये प्रवित्ती होती है कि साजय के इलेक्ट्रोनों को वो अपनी और ज्यादा क्या कर लेते हैं? खीच लेते हैं इसी प्रवित्ती को हम कहते हैं विद्धूत रिनात्मक्ता या इलेक्ट्रो नेगेटिविटी तो हैलोजन की इलेक्ट्रो नेगेटिविटी कार्बन से क्या होती है जादा होती है तो कार्बन से जादा होने के कारण जब हाइट्रोजन हट गया और उसमें है कर जूड़ गए कुछ इस प्रकार तो आप देखिए यह जो हैलूजन है यह थोड़े ज्यादा पावर्फुल है क्यों क्योंकि यह क्या कर रहे थे साजय के लेक्ट्रोनों को अपनी और कीच लेते हैं इससे हुआ देखिए जैसे ही यह साजये के इलेक्टरोन युग मुग को अपनी ओर कीच लेते हैं तब हमारे कार्बन के ओपर हलका सा धहनावेश आ acceso जाता है और हैलुजन के ओपर हलका सा रेणावेश आजाता है जिसे हम कहते हैं आंशिक धनावेश और आंशिक रिनावेश कुछ इस प्रकार अब इससे क्या हुआ कि एक तरफ धनावेश दिख रहा है हमें देखिए और एक तरफ क्या हो रहा है रिनावेश हमारा बंध अब कैसा हो गया ये बंद दुरूवी हो गया है इस पे दो दुरू आ गये हैं धंदुरू और रिंदुरू इसलिए हम कहते हैं कि हमारा बंद अब CX बंद जो है वो कैसा हो गया है दुरूवी बंद हो गया है बंद दुरूवी होने से क्या वहां फ्लोरीन है या फिर क्लोरीन है या ब्रोमीन आयोडिन जब आते हैं तो सभी बंदों की विद्धुत्रनात्मकता एक सी है क्या सभी बंद की दुरूवता एक जैसी है चलो इस पे थोड़ी समझ बनाएं क्या होता है जब हम आवर साणने की बात करते हैं फ्लोरीन क्लोरीन ब्रोमीन आयोडिन हमने देखा कि जैसे जैसे हम वर्ग में सत्रमें वर्ग में उपर से नीचे की और आ रहे हैं आकार क्या होते जा रहा है धीरे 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 हमारे इन तत्तों के आकार क्या होंगे बढ़ते जाएंगे, देखें, फ्लोरीन का अकार सबसे छोटा है और आयोडीन का अकार क्या है, सबसे बढ़ा है, तो जैसे जैसे हम फ्लोरीन से क्लोरीन, क्लोरीन से फिर ब्रोमीन की तरफ और ब्रोमीन से आयोडीन की तरफ आते गए, अकार में ऐसा परिवर्तन हमें दिख अब सोचो कि हमारा कार्बन जैसे जैसे अलग-अलग हैलोजन से जुड़ते जाएगा तो जो बंद है उसके लेंध में क्या परिवर्तन आएगा चलिए इसे हम डाटा के साथ देखते हैं देखिए स्टेबल में डाटा से क्लियर होते जा रहा है कि जैसे जैसे कार्बन अगर फ्लोरीन के साथ बंद बना रहा है फिर कार्बन क्लोरीन के साथ बंद बनाता है अब हमारा कार्बन ब्रोमीन के साथ बंद बना रहा है और जैसे ही हम वर्ग में उपर से नीचे आ रहे हैं अकार बढ़ने से बंद की दूरी भी क्या होते जा रही है यहां बढ़ते जा रही है तो चलो अब इसे समझें फ्लोरीन की विद्धू त्रिनात्मक्ता जो होती है वो क्लोरीन से अधीक है वहीं दूसरी तरफ अगर हम बात क करते हैं साइस का तो फ्लोरीन का साइस जो होता है वो क्लोरीन से क्या होगा कम होता है ठीक है इससे क्या होगा कि कार्बन अगर फ्लोरीन के साथ बंद बनाता है तो कार्बन फ्लोरीन बंद की दूरी देखिए कम है और वहीं अगर कार्बन हमारे आयोडीन के साथ बंद बन अब इससे क्या होता है इससे हमें ये भी पता चलता है कि जैसे जैसे ये अलग-अलग हैलोजन्स के साथ बंद बनाते हैं इनका द्वीद्रू आगुन भी क्या होगा बदलते जाता है द्वीद्रू आगुन ये दूरी और आवेश के गुननफल के बराबर होता है मालनों हमारे पास A है और B है इस प्रकार इनकी विद्धूत्रनात्मक्ता में क्या है अंतर है बी के विद्धूत्रनात्मक्ता A से अधिक है तो साजे के इलेक्ट्रूनों को B क्या कर रहा है अपनी और खीच लेता है जिससे B के उपर रिणा वेश आगया है हलका सा इस प्रकार और A के उपर हलका सा क्या आ रहा है धन आवेश आ रहा है इस प्रकार आवेश आ जाने से इनमें क्या होगा अब इनके बन जो है दुरूवी हो गए है अब समझने वाली बात यह है कि क्योंकि यहां पे दुरी और आवेश पे निर्भर करता है दुरी बढ़ते जा रही है जब हम बात करते हैं मेथाइल फ्लोराइट की बात करें तो यहां देखो दुरी क्या होगी कम होगी जब हम बात करें मेथाइल आयोडाइट की तो दुरी क्या होगी अधिक होगी तो दुरी के अधिक होने से दुरी धुरू आगून का मान मेथाइल फ्लोराइट के लिए क्या होगा कम हो जाता है जब कि हमारे मिताइल आयोडीट के लिए यह मान क्या होगा अधिक होगा कुछ इस प्रकार कि चलिए द्वीध्रों आघून से हमने यह समझ लिया कि किस प्रकार बंद हमारे लिए बहुत महत्तपुन रोल प्ले करते हैं अब इसी में आगे समझ यह कि हम इसे और कैसे किस अधार पर समझ सकते हैं तो CX बंद को कार्बन हैलूजन बंद को हम बंद वियोजन उड़ जाके बेसिस पे भी समझ सकते हैं कैसे चलिए देखें देखें यहां पर कार्बन और हैलूजन के मद्धिक जो बंद है वो क्या है दुरूवी बंद होता है वो इस पस्ट है इस दुरूवी बंद के कारण क्या होगा कि यहां बंद वियोजन उड़ जाका याने किसी भी दो परमाणू के मद्धिय जो बंद बना है उस बंद को तोड़ने के लिए हमें जो उड़ जा लगती है उसे हम कहते हैं बंद वियोजन उड़ जा अगर वहां बंद की दूरी कम है मतलब वहां बंद क्या होगा बहुत मजबूत होगा प्रबल होगा प्रबल बंद को तोड़ने के लिए हमें अधिक उरजा देनी होगी तो बंद दूरी कम होने से बंद वियोजन उड़ जाका मान क्या हो गया बढ़ गया मतलब मेथाईल फ्लोराइट को अगर हम ले तो इसकी बंद वियोजन उर्जा का मान अधीक होता है वहीं दूसरी तरफ हम बात करें मेथाईल आयोडाइट की क्योंकि इनके मद्य दूरी अधीक है तो बंद क्या होगा फ्लोराइट की तूलना में यहां बंद दूर्बल होगा बंद वियोजन उर्जा का मान कम होगा जिसके कारण यह असानी से तूट जाता है अब इतना तो आप समझ गए कि कैसे जब हाईट्रोजन हड़ जाता है और उसकी जगा हैलोजनस आते हैं तो हमारा बंद दूरूवी हो जाता है और इस दूरूवी बंद के कारण एलकाईल हेलाइट जो है वो अधिक क्रियाशिल हो जाते हैं अपने एलकेन से जिन एलकेन स अगर अलग-अलग अलकेन ले और हैलोजन वही रहे तो क्या परिवर्टन होगा किस प्रकार इनकी क्रिया शिलता प्रभावित होगी चलिए देखते हैं पहला हम ले लेते हैं कि हमने मालनो एलकिल हैलाइड में हैलोजन को बदल दिया एलकिल ग्रूप वही रहेगा हम सर्फ हैलोजन को बदलते जा रहे हैं हम पहले ले रहे हैं जैसे हमने ले लिया मेथिल फ्लोराइड फिर हम लेंगे मेथिल क्लोराइड फिर मेथिल ब्रोमाईड और मेथिल आयोडाइड अब इसमें क्रिया शिल्ता हमें समझनी है तो देखिए कौन सा कॉनसेप्ट आएगा जो हमने अभी समझा है कि जैसे जैसे ह वर्ग में उपर से नीचे आते हैं अकार बढ़ते जाता है अकार बढ़ने से बंद की दूरी भी क्या हो गई बढ़ गई बंद वियोजन उर्जा का मान उससे क्या हो गया कम हो गया अब जब बंद वियोजन उर्जा का मान कम हो गया असानी से वो बंद क्या होगा तूट जा सबसे कम क्रियाशिल जो होंगे वो होंगे फ्लोरीन तो यह हमने समझा था CX बंद के बेसिस पे और देखें यदि हैलोजन निश्चित रहे और एलकेल ग्रूप को हम बदलते जाएं तब क्या होगा उस केस में जब हमारे पास त्रीतियक अलकेल ग्रूप होगा द्वीतियक और प्राथमिक रहेगा इस केस में सबसे अधिक रियाशिल कौन होगा त्रीतियक अलकेन होगे फिर द्वीतियक और उसके बाद प्राथमिक अलकेन होते हैं इसी अधार पर हम और भी उधारनों को समझ सकते हैं देखिए यहां पर यदि हम प्राथ्मिक एलकाइल हेलाइट की बात करें इनमें हम एलकाइल ग्रूप के साइस को बढ़ाते जाएं याने हम ले ले मेथिल फ्लोराइट एथिल फ्लोराइट प्रोपिल फ्लोराइट तो एलकील ग्रूप के अगर हम साइस को बढ़ाते जाएं तो क्रिया शिलता का क्रम क्या होगा तो जितने कम कार्बन होंगे इनकी क्रिया शिलता उतनी ही कम होगी जैसे जैसे आप कार्बन की संख्या बढ़ाते जाएंगे क्रिया शिल्ता क्या होते जाएगी कम होते जाएगी इसे हम कैसे समझ सकते हैं इसे हम प्रेणिक प्रभाव के अधार पर समझ सकते हैं जो हमारे एलकील ग्रूप होते हैं यह धनात्मक प्रेणिक प्रभाव डालते हैं इसका मतलब यह है कि यह दान करते हैं तो प्रेनिक प्रभाऊ के कारण जैसे जैसे कारबन का साइज बढ़ता जाएगा इनकी क्रिया शिल्ता क्या होगी कम होती जाएगी बात करते हैं हेलो एल के इनके बहुते गुणों की जैसे ये किस अवस्था में है कमरे के ताप पर जल में इनकी विलेता या दूसरे कार्मिक पदार्तों में इनकी विलेता क्या है जुआला के साथ इनका रंग कैसा रहता है इन सभी गुनों के बारे में जब हम जानेंगे तो रसाइनिक अभिक्रियाओं में कैसे भाग लेते हैं ये सारी चीजें हमारे लिए बहुत आसान हो जाएगे तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले हम जानते हैं कि ये किस बहुत तिक अवस्था में होते हैं कमरे के ताप पर गैस होते हैं पर जैसे-जैसे सदस्यों की संख्या बढ़ते जा रही है कार्बन की संख्या बढ़ते जाएगी लगभग 18 कार्बन तक जब यह रहते हैं तब इनकी भौतिक अबस्ता गैस से बदलकर द्रौ में यह पाए जाते हैं तो कुछ ऐसे भी हैं जिनमें कार्बन की संख्या 18 तक है यही कम्रे के ताब पर ठोस होते हैं देखिए कुछ एक सदस्य जो उच्चितम सदस्य हैं यह कम्रे के ताब पर कैसे हैं ठोस होते हैं अब बात करें इनके गंद की तो एलकेल हैलाइड जो कम्रे के ताब पर द्रो हैं साथी साथ वो वोला टाइल हैं यानि वाश्पशिल हैं इन्हें हम बड़े गौर से जब सुंगेंगे आपको ध्यान से सुंगना होगा तो जब हम ध्यान से सुंगेंगे और इनकी सांदरता थोड़ी अधिक होगी तब हमें पता चलेगा कि इनकी गंद कैसी है मधूर गंद है यह हमें ध्यान देना होगा कि इनकी गंद क्या होती है मधूर होती है इनके सदस्य जो होते हैं यह रंग हीन होते हैं पर जैसे अपन बात करें ब्रोमाइट की या आयोडाइट की इन्हें अगर हम sunlight में रखते हैं ये और साथ ही अगर थोड़ा open है उसकी bottle तो क्या होता है इनका रंग परिवर्तित हो जाता है तो जब ये शुद्ध होते हैं उस समय तो ये रंग हीन है लेकिन जैसे ही इन में sunlight आती है तो इनका color क्या हो रहा है देखिए ये परिवर्तित हो जाता है चलिए बात करते हैं methyl bromide के methyl bromide को CH3BR इसे हम एक pesticide के form में यूज करते हैं पर क्या हुआ कि लंबे समय तक इनका उपयोग बहुत होने से ये ओजोन जो परत है हमारे वायू मंडल में उस परत के लिए काफे नुकसान दायक हो गये थे तो इनका उपयोग अभी बैन करा दिय गया है मेथिल आयोडाइट का एक और उपयोग था जितने भी हमारे अध्योगिक एरिया है इंड्रस्ट्रियल एरिया में वहां ये फायर एक्स्टिंग्यूशर का काम करते थे वह एक एजेंट थे तो ये था हमारा मेथिल ब्रोमाइड इसी प्रकार एथिल ब्रोमाइड जो है इसको जब हम सनलाइट में रखते हैं तब ये थोड़ा सा क्या होजाता है इसमें रंग परिवर्तन लुत और यहलका सा पीला हो जाता है चलिए तो अब हमें य ये क्लियर हो गया कि जो निम्हर मेरी सादस्जिया है जैसे जैसे सदस्ट्चों में कार्बन की संख्य बढ़ते जारी है इनकी अवस्थाएं गैस से द्रौ और उच्चतर सदर से कैसे होते हैं ठोस होते हैं चलिए एक टेबल से हमेसे और क्लियर कर लें तो देखिए टेबल में मेथिल क्लोराइड जो है कमरे के ताप पर कैसा है गैस है वहीं हम बात करें मेथिल ब्रोमाइड की क ये भी कमरे के ताप पर गैस है वहीं हम बात कर रहे थे कि जिनमें कार्बन की संख्या 18 तक है ये सभी सदसे कमरे के ताप पर कैसे रहेंगे द्रौ रहते हैं और ऐसे सदसे जिनमें कार्बन की संख्या 18 से अधीक है ये सभी कमरे के ताप पर कैसे होते हैं ठोस होते हैं तो भौती कवस्ता में होंगे चलिए अब हम थोड़ा सा इस डिसकुशन को आगे बढ़ाते हैं हम देखते हैं कि ज्वाला के साथ इनका क्या रंग होता है तो जब एलकील हैलाइट की ज्वाला को हम देखते हैं तो ये अधिकतर जो हैं हरे रंग की ज्वाला के साथ जलते हैं द अच्छे से विले हो पाते हैं तो जब भी हम बातके ओले तरह कि हम सबसे पहले द्रिणाद कि हा हिटरुजन बीलेलेटा की हिए स्सल休्ट से इनका संपा तो समझ्जते हैं पहले ही हरेगा ह dönmar सब्भी किसी विध्वुत्र रणी तत्त्रों के सांट सरेयोझी बच बनाता है तो क्या होता है क्योंकि विध्वुत्री तत्त्तनMe habr साज है कि एलेक्टों को अपनी औरlike कर ले रहा है खीची लेता है तो जिस से हमारे absorption के उपर आनशिक क्या आजाता है देखिए आनशिक इस पर धन आवेश आता है और रिण विद्धुती जो तत्त्व है इस पर आनशिक रिण आवेश आ जाता है तो अब इस प्रकार का हमारा हाइट्रूजन जिस पर आनशिक धन अवेश है यह रिण विद्धुतिय तत्तों के साथ एक और बंद बनाता है इस बंद को हम कहते हैं हाइट्रूजन बंद इस बंद को हम डॉटेड लाइन से दर्शाते हैं देखिए कुछ इस तरह तो जब भी हम किसी विले को विलायक में घोलते हैं तो वहाँ चर्चा होती है हाइट्रूजन बंद की हम यहाँ बात कर रहे थे कि हमारा एलकिल हैलाइट जल में विले है या नहीं चलिए चेक करते हैं कि अलकिल हैलाइट विले होगा या नहीं हमने चर्चा की थी कि जो अलकिल हैलाइट में CX बंद है कार्बन हैलूजन बंद है यह कैसा होता है द्रूवी होता है क्यों द्रूवी होता है इस पे हमने डिसकस्शन किया था कि कार्बन और हैलूजन के उनको हेलोजन क्या कर रहा है अपनी और खीच लेता है और हेलोजन के उपर आन्शिक रिणाविश और हमारे कार्बन के उपर आन्शिक धनाविश आजाता है अब हमें जो ध्यान देना है कि आन्शिक धनाविश और आन्शिक रिणाविश अब देखिए कि जब आन्शिक धानाविश और रेनाविश आ जाता है तो हमारा जो अलकाईल हैलाइड है ये जल में आन्शिक रूप से विले होता है बहुत अधिक विले नहीं होता क्यों? एक सिंपल सा कॉंसेप्ट है कि लाइक डिजॉल लाइक अगर आपका विलायक और विले दोनों एक जैसे हैं दोनों दुरूवी हैं तो एक दूसरे में अच्छे से विले होंगे दुरूनों आधुरूवी हैं तो वो आपस में विले होंगे क्योंकि हमारा Alkyl Helight क्या है आन्शिक द्रूवी है तो यह आन्शिक विले होता है चली इससे समझने के लिए हमेंं कॉछ और चीज़ें समझने होंगी पहले हमें यह समझ ना है कि जब हम Alkyl Helight को जल में विले कर रहे हैं तब क्या होता है जल में विले करने के लिए हमें उर्जा की आउशक्ता होती है अब ये उर्जा का उप्योग कहा होगा तो इस उर्जा का उप्योग दो जगा होगा पहला देखिए कि आपके जल के अन्वों के मद्ध यहां देखिए जल के अन्वों के मद्ध भी क्या है? तो पहले हमें क्या करना पड़ेगा? यह हाइट्रोजन बंध को तोड़ना है जिसके लिए किसकी जर्वत है? उरजा की दूसरी जगह कहां यूज होगा यह? तो एलकिल हैलाइड, एलकिल हैलाइड अन्वों के मद्ध भी देखिए क्या है? हाइट्रोजन बंध है इस हाइट्रोजन बंध को तोड़ने के लिए भी हमें उरजा की जर्वत है ताकि यह अलग हो जाए तो जब हमें जल में एलकिल हैलाइड को भी ले करना है तो शकता पड़ी हमें उरजा की अब ये उर्जा आएगी कहां से? इस उर्जा की सप्लाई होती है, एलकिल हेलाइड और जल क्याणों के मद्धे जब हाइट्रोजन बंद बनता है, वो उर्जा हमें उपलब्द कराएगा, कुछ इस प्रकार देखे, एलकिल हेलाइड और जल क्याणों के बीच में हाइट्रो जल क्याणों के मद्धे जो हाइट्रोजन बंद है, उनको तोड़ सके, उन्हें अलग कर सके, एलकिल हेलाइड और एलकिल हेलाइड के मद्धे जो हाइट्रोजन बंद है, उन्हें अलग कर सके, तो इस उर्जा का मान उतना नहीं है कि हम इसे दो जगा उप्योग कर सके, त इस कारण से हमारा एलकील हैलाइट जो है वो जल में क्या है अन्शिक विले होते हैं जल में विले होने के लिए हिने अधी कुर्जा की अवशकता होती है अब बात उड़ती है कि यह एलकील हैलाइट किस में विले होंगे तो हमारे एलकील हैलाइट जो है वो कार्बनिक विला बेंजीन की ऐसे विलायकों में हमारे अलकील हैलाइड विले होते हैं अब आप समझ ही गए होंगे कि यहां यह विले क्यों है इनकी विलेता का कारण भी वही है चलिए समझते हैं देखिए यहां भी क्या होगा आपके अलकील हैलाइड और अलकील हैलाइड के मद्दे हाइट यहां पर आरो एच आरो एच के मद्दी भी क्या हो रहा है बंद है ठीक हमें यह बंद तोड़ना है बंद तोड़ने के लिए उर्जा के ओशक्ता है यह उर्जा कहां से मिलेगी हमें जब हमारा एलकिल हैलाइड और एलकोहल हरु आपस में आएंगे इनका बंद बनेगा तो यह बंद बन रहा है जो कि एलकिल हैलाइड और एलकोहल के भीच में है इस प्रकार इनके मद्द जब बंद बन रहा है तो बहुत अधीक मात्रा में उर्जा मुक्त होती है और इस उर्जा का उपयोग हम कहां कर लेंगे एलकिल हैलाइड और एलकिल हैलाइड के बंद तोड करने में तो यह बंद असानी से तूट जाएंगे जब असानी ससे तूटे जाएंगे तो हमारे अलकेल हाइड और इलकोहल्य क्या बना लेंगे बंद का निर्मान कर लेंगे जिससे यह असानी से हमारे अल्किल हैलाइट कार्मिक विलाइकों में विले हो जाते हैं तो इस प्रकार देखिए कि हमको यह समझना है कि किस कॉंसेप्ट के लिए हमें हाइट्रूजन बंद का उप्योग करना है और हाइट्रूजन बंद क्या है चलिए अब बात करते हम घनत्व की डेंसिटी की, जब हम एलकेल हैलाइट की बात करते हैं, तो इनका घनत तो किस प्रकार बढ़ेगा, क्यों बढ़ेगा, इनके कारण जाने, तो सबसे पहले तो हम ये समझ लें, कि जैसे जैसे परमानु द्रव्यमान बढ़ते जाता है, किनका, हैलोजन्स का, तो हैलोजन्स का जैसे जैसे परमानु द्रव्यमान क्या होगा, बढ़ते जाएगा, इनका घनत तो भी क्या होगा, बढ़ेगा, कारण चलिए समझते हैं, हम बात करते हैं, हैलोजन्स की जो की आवरसाणनी में 17 वर्ग का तत्तो होते हैं, इसमें हैं फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोड अब आप देखिए, जैसे जैसे हम उपर से नीचे आते हैं, इनका परमानु द्रव्यमान क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, तो जब आपके मेथाईल ग्रुप के सांथ फ्लोरीन होंगे, तो इनका परमानु द्रव्यमान अलग होगा, लेकिन जैसे ही क्लोरीन एड हो वहीं बात अगर हम करते हैं ब्रोमाइट की तो क्योंकि ब्रोमीन आकर जुड़ गया है ब्रोमीन का परमानु भार जो है क्लोरीन से क्या होगा अधिक होता है तो मेथिल ब्रोमाइट का आणवीक द्रव्यमान जो है अधिक हो गया अब बात होती है आयोडीन की तो इसमें दे विक द्रव्यमान जब बढ़ेगा तो उससे क्या होगा घनत्व भी बढ़ता जाएगा अब इसे हम ऐसे समझ सकते हैं कि घनत्व क्या होता है घनत्व बराबर द्रव्यमान बटे आयतन density is equal to mass upon volume अगर यहाँ पे हम द्रव्यमान बढ़ाते जा रहे हैं जो कि हमारे हैलोजन का परमानु द्रव्यमान है तो घनत्व भी उसे साब से क्या होगा धीरे धीरे बढ़ते जाता है तो अगर आप alkyl group सेम रख रहे हैं लेकिन हैलोजन को change करते जा रहें बदलते जा रहें fluoride, iodide की बात करते हैं तो घनत्व क्या होगा बढ़ जाता है ठीक है अब यहाँ पे देखिए क्या सभी का घनत्व एक जैसा बढ़ेगा हम इसे कैसे समझ पाएंगे तो हम simple सी एक बात रखते हैं कि अगर आप methyl fluoride ले ले या कोई भी alkyl fluoride ले ले या कोई भी alkyl chloride तो fluoride औ क्योंकि इनका घनत्व जो है वो जल से क्या होता है कम होता है तो हमारे जितने भी alkyl fluoride और alkyl chloride जो है वो जल से कहाएंगे ऊपर रहेंगे और जल जो है इसमें देखिए नीचे आ जाता है वहीं जब हम बात करते हैं alkyl bromide और alkyl iodide की तो जब इन्हें जल में डाला जाता है तो इनका घनत्व क्या होगा जल से अधीक होता है कैसे समझे हम तो देखिए जैसे इन्हें हम जल में डालते हैं तो इनका जो ब्रोमाइड और आयोडाइड जो है वो जल में नीचे रहेंगे और जल जो है इनका तल ऊपर रहता है तो इस प्रकार हम असानी से समझ सकते ह कि इनके घनतों में किस प्रकार का चेंजस आता है अब आगे बात करते हैं कि यदि हम हेलोजन्स की संख्या बढ़ाते जाएं घनतों में क्या परिवर्तन होगा सोचिए देखिए पहला उधारन ले ले लेते हम मालों हमने ले लिया मेथेन एक कार्बन है और चार यहां पर हा हटाते जाएंगे और उसकी जगह में हम क्लोरीन डालते हैं तो पहला योगिक हमें जो मिलेगा वह हो जाएगा च्छ 3 C L अब हम क्या करेंगे एक और हाइट्रोजन को हटा दे और क्लोरीन को यहां जोड़ देते हैं तब क्या मिलेगा हमें च्छ 3 नेक्स्ट अब हम क्या करेंगे चौथे हाइट्रोजन को भी हटा देंगे और उसकी जगह में क्लोरीन को जोड़ देते हैं तो हमें मिलेगा कार्बन टेट्रा क्लोराइड अब देखिए जैसे जैसे क्लोरीन की संख्या हम बढ़ाते गए हैं घनत तो भी क्या हो गया है चलमांब और विमान हाइट्रोजन से अधीखी है जिससे क्या होगा घनत तो बढ़ते जाएगा तो देखिए अगर हम बात करते हैं छ 2-2-2-3.3-3-6 वहीं हम बात करते हैं छ 3-3-3 क्लोरोफों इसका घनत 1.489 कि बात करें CCL4 Carbon Tetra Chloride इसका है 1.595 तो हमने समझ लिया है कि घनत्व जो है वो किस प्रकार परिवर्तित होता है चलिए अब कुछ एक्जामपल हम ले ले कुछ प्रश्णों की हेल्प से हम यह देख ले कि किस ताइप के प्रश्ण यहां पर घनत्व से संबंदित आ सकते हैं चलिए बात करते हैं मालनों हमाई पास है CH3F methyl fluoride यह जल में घुलनशिल है जबकि आप लें methyl chloride CH3Cl यह जल में आघुलनशिल है अब इसे हम कैसे समझाएंगे तो देखे जैसे ही हम आवर साड़ने में आते हैं फ्लोरीन जो है वो आवर साड़ने में क्लोरीन से उपर है साथ यह साथ फ्लोरीन की एक हास्यत है कि इसकी विद्दोत्रनात्मक्ता पूरी आवर साड़ने में सबसे अधिक होती है तो विद्दोत्रनात्मक्ता अधिक होन देखिए इस प्रकार इनमें क्या होता है असानी से हाइ्टरोजण बंद बनता और जल में गुलन्शिल் वता होता है उसां एक्जामपल ने कारबन टेट्रक्लोराइड CCL 4 इसमें जो कारबन और क्लोरीन के मद्द जो बंद है इनकी विद्दुत्रनात्मक्ता में अंतर होने की कारण कैसा है दुरूवी है तो कारबन टेट्रक्लोराइड में CCL इसा है हमारा Rovie है पर जब हम Carbon tetracloride की बात करते हैं ये अणू जो है आ ambitions होते हैं क्यों कि चलिए समत्सक्राइसे जब बात करते हं कि Carbon और Chlorine के Bangacha में तो अधिक नगहता है तो यह क्या करेगा साधेक एलेक्ट्राइन को अपनी और खीच लेता है इससे क्या होगा हमारे क्लोरीन के ऊपर रिनावेश आता है और कार्बन के ऊपर धानावेश होता है तो क्लोरीन और कार्बन का जो बंद है वो कैसा हो गया है धुरूविय बंद है ठीक है अब देखिए कार्बन टेट्राक्लोराइट की जब बात करते हैं जब क्या हो जाता है शुन्ने हो जाता है चलिए एक और एक्जाम्पल ले ले अब हम लेते हैं C6 CL6 ये आद्रूविय योगिक है लेकिन C6 H6 CL6 ये कैसा है द्रूविय सभाव का है ऐसा क्यों है चलिए समझते हैं पहले तो ये देख लीजे कि C6 CL6 में जितने भी कार्बन है हमारे 6 के 6 कार्बन जो है ये क्या करते हैं SP2 संकरन करते हैं SP2 संकरन में एक S कक्षक और दो P कक्षक आकर संकरन करते हैं और इनकी जब आक्रिती बनती है तो यह आक्रिती कैसी होती है समतली होती है आक्रिती समतली होती है साथ ही साथ देखिए हम बात कर रहे हैं C6 CL6 की तो इसमें आक्रिती हेक्जागोनल है जिससे द्वीधरु आगून का मान जो क इसमें जितने भी हमारे छे कार्बन है ये सभी छे कार्बन SP3 संक्रन दर्शाते हैं अब SP3 संक्रन में आकरिती कैसी होती है चतुषफल की होती है चतुषफल की आकरिती एक ही तल में नहीं होती कुछ इस प्रकार तो यहाँ पे समतल सरचना नहीं होती अब इसके कारण द्वी द्रु आगून का मान कभी भी शुन्य नहीं होगा और जिस योगिक के द्रु द्रु आगून का मान शुन्य नहीं होता वो कैसे होंगे द्रुवी प्रकृति के होते हैं अब हम देखते हैं हेलो एलकेन के क्वथनांग जब हैलो एलकेन बने हाइड्रो कार्बन से तो आमने देखा कि हाइट्रोजन क्या होते गए हटते गए और यहाँ हैलोजन आते गए इससे दो चीजें हुई पहला जो प्रभाव पड़ा कि इनका आण्विक द्रव्यमान बढ़ता गया क्योंकि हाइट्रोजन कार्णविक द्रव्यमान कम था और जो भी हैलोजन आरे भले आप बात करें फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन की तो इनका जो द्रव्यमान है वो हाइट्रोजन से अधीक होता है तो एक प्रभाव यह पढ़ता है कि हमारे हेलो एलकेन का द्रभीमान हाइड्रो कारबन के द्रभीमान से क्या है अधिक है दूसरे चीज़ क्या हुई क्योंकि इनके विद्धो त्रनात्मत्ता में Бईत अंतर है तो हमारा accountability hydrogen बंद कैसा है दुरूबी होता गया। जिसके Sí, जब हम हाइड्र ép should have an alcohol source unicorn की बात करें और क्या हो गया सांती सांत वंडर वोल अकर्शन भी क्या हो गया बढ़ जाता है इससे क्या होता है हम बात करें थे क्वथनांग क्या होता है क्वथनांग में हम लिक्वीट को किसमें बदर रहे होते हैं द्रौ को हम गैसी अवस्था में बदर रहे होते हैं अभी कब होगा और कै देखे क्या होता है कि हमें इतनी उर्जा देनी होती है कि जितने भी बंध है जिनकी हम बात करेते हैं जिस भी प्रकार के आकर्शन है द्वीद्रू और द्वीद्रू वंडर्वाल आकर्शन इन सभी आकर्शन को हमें क्या करना होगा तोड़ना होगा इन सब आकर्शन को और गैस में और दूर होते हैं तो हमें वही स्तिती लानी होती है हम उर्जा देंगे यह उर्जा कहां उप्योग होगी इन अनुओं को दूर करने के लिए इस उर्जा का उप्योग होगा अब आप ही सोचिए आकर्शन जितना जादा होगा उतनी ही जादा हमें उर्जा लगा पड़ेगी अणुओं को क्या करने के लिए दूर करने के लिए और अनुद जब दूर होंगे तभी तो वो उस्ता से कहां बदल पाएंगे गये सवस्ता में बदल पाएंगे याने जैसे जैसे हम हेलो एलकेन के बात करते जा रहे हैं तो ये सब आकर्शन बढ़ने से इनका क्वतनांग भी क्या होच गया है बढ़ जा रहा है ये तो clear हुआ अब यहाँ पर दूसरी चीज़े हमें जो ध्यान रखनी है की और क्या factor है जो क्वतनांग को बढ़ाते हैं तो बात करते हम फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन की जब हम उपर से नीचे की ओर आते हैं एक वर्ग में तो परमानेग द्रविमान क्या होता है? बढ़ता है अब आप एक चीज ध्यान रखेंगे हमेशा से कि परमानेग द्रविमान और क्वतनांग ये एक दूसरे के समानुपाती होते हैं जैसे जैसे परमानेग द्रविमान बढ़ते जाएगा क्वतनांग भी क्या होगा? बढ़ते जाता है तो मालनो हम ले रहे हैं एक अनिश्चित अलकील ग्रूप उसमें हैलोजन को हम बदलते जा रहे हैं मालो हम ले रहे आर एफ एलकिल फ्लोराइड फिर हम ले रहे हैं एलकिल क्लोराइड एलकिल ब्रोमाइड और एलकिल आयोडाइड तो यहां पर देखिए फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन की तरफ जब हम जा रहे हैं क्योंकि इनका परमान्विक द्रव्यमान बढ़ता है तो उस अनुकान्विक द्रव्यमान क्या होगा बढ़ते जाएगा और जैसे यह आन्विक द्रव्यमान बढ़ रहा है तो उसका क्वथनांग भी क्या होगा बढ़ते जाता है तो यह भी हमें सपस्ट रखना है कि द्रव्यमान ब जब बढ़ते जाएगी तो कवथनांग क्या होगा बढ़ते जाएगा द Quickly कुछ इस प्रकार呢 क्यों होगा यह प्रिस्ट चेतरफब प्रिस्ट क्या हो जा रहा है अधिक होगा अधिक होता है जिसके कारण शिंक्ला बढ़ने से कौथनांग बढ़ते जाएंगे और क्या होगा तो जब हम बात करते हैं समावयवी के जिन में अनुसुत्र समान होता है और हम उसे अलग-अलग तरीके से लिखते हैं तो उस केस में भी क्वतनांग में परिवर्तन आता है चलिए समझें कैसे देखिए मालनों हम ले रहे हैं एक सिंपल समावेवी और जैसे जैसे इसमें शिंकला बढ़ाते जा रहे हम बात करने अगर नॉर्मल पैंटेन की तो नॉर्मल पैंटेन में देखिए कार्बन की संख्या समान यहां पर क्या हो रहा है सर्फेस एरिया जो प्रिष्ट छेत्रे वो अधिक है और यदि हम नियो पैंटेन की बात करते हैं नियो पैंटेन में देखिए क्या हो रहा है शिंकला बढ़ने से जो साइट चेन है बढ़ने से इसका प्रिष्ट सता क्या हो जा रही है वो कम हो जा जा रहा है तो यहां पर शिंकला बढ़ने से क्या होगा क्वतनांग घड़ता है साइट चेन बढ़ते जाएगी तो क्वतनांग क्या होगा घड़ते जाएगा